4 साल पहले मानसी और मालविका के पापा वीरेंद्र जी ने गांव से अपने साथ सूरज को लाए होते हैं। वीरेंद्र जी चाहते थे कि सूरज भी पढ़ लिख ले, उनका कोई बेटा नहीं था तो वे सूरज को ही अपना बेटा मानते थे। पर रोहिणी जी उसे नौकर से बढ़कर कुछ नहीं समझती थी। वो हमेशा सूरज को डांटती रहती थी और घर के काम में उलझाए रखती थी। घर में जब कार खरीदी गई तो वीरेंद्र जी ने सबसे पहले सूरज को ही कार सीखने पर जोर दिया, ये कहकर मैं तो दिन भर ऑफिस में ही रहता हूँ और सूरज तो घर पर ही रहता है। अगर हम में से किसी और को कार से कहीं जाने की ज़रूरत पड़ेगी तो सूरज छोड़ देगा। पर यह बात रोहिणी को पसंद नहीं थी। सूरज काफ़ी शांत स्वभाव का था और हमेशा उसका सिर सबके सामने झुका रहता था। वो ना ही किसी से ऊंची आवाज़ में बात करता था और ना ही किसी के बारे में बुरा कहता था। वीरेंद्र जी अपनी दोनों बेटियों मानसी और मालविका को बचपन से ही अमीर गरीब के फ़र्क को मिटाने की ही बात करते थे। वो अक्सर दोनों से कहते थे कि पैसों से इंसानों को कभी मत तौलना। तुम उस इंसान को इसलिए नीचा नहीं दिखा सकते कि वो गरीब है या उसके पास कम पैसे हैं। दोनों मानसी और मालविका अपने पापा की बात पर अमल भी करती थी। सूरज का कमरा घर के पीछे की तरफ है, जहां से मालविका और मानसी के कमरे की बालकनी रहती है। मालविका पढ़ाई के लिए अक्सर वो घर से बाहर ही रहती थी, तो मालविका और सूरज की उतनी बातचीत नहीं होती थी। शुरू में मानसी भी सूरज से उतनी बात नहीं करती थी। सूरज मालविका को अक्सर दीदी ही कहता था। मालविका भी उसे छोटा भाई ही मानती थी, पर मानसी दूसरों से या बाहर वालों से बहुत कम ही बात करती थी। वीरेंद्र जी भी सोचते थे कि दोनों बहनों को एक भाई मिल गया। मानसी को साइकिल भी चलाना नहीं आता था। मालविका जब तक थी तब तक दोनों बहनें अक्सर अपनी स्कूटी पकड़कर शहर के चक्कर लगाने चल पड़ते थे, पर अब मालविका नहीं थी तो स्कूटी पड़े पड़े धूल खाने लगने लगती है। पर मालविका ने सूरज को स्कूटी चलाना सिखा दिया है। घर में कुछ काम हो या कुछ सामान लाना हो तो वो सब सूरज के हाथ में रहता है। रोहिणी को भी मालविका के जाने के बाद थोड़ी राहत मिल गई है कि चलो सूरज तो कुछ काम आया। एक दिन मानसी कॉलेज के लिए निकल रही थी कि वीरेंद्र जी सूरज को मानसी को छोड़ आने को कहता है। रोहिणी जी इस पर कुछ कहने वाली होती है कि वीरेंद्र जी ये कहकर मना कर देते हैं कि आजकल से हालात कुछ ठीक नहीं है, लड़की को अकेले जाना खतरे से खाली नहीं है, सूरज को छोड़ आने दो।
इस पर रोहिणी जी कुछ नहीं कहती है। सूरज वीरेंद्र जी की बात मानकर स्कूटी स्टार्ट कर स्कूटी को रोके रखा रहता है। मानसी स्कूटी के पीछे दोनों पैर एक तरफ कर बैठ जाती है। उसने अपना एक हाथ स्कूटी के पीछे के तरफ रखा रहता है। सूरज मानसी को ले चलता है। दोनों तरफ खामोशी ही रहती है। ना सूरज कुछ कहता है और ना ही मानसी। कुछ दिन में सूरज ने ही मानसी से बात करना शुरू कर दिया तो मानसी भी थोड़ा थोड़ा सूरज से घुलने लगी थी। दिन बीतते गए, दोनों को एक दूसरे के साथ रहना, बात करना अच्छा लगने लगा था। मानसी तो अब इस पल का इंतज़ार ही करती थी कि वो कब सूरज से मिले, क्योंकि घर में सूरज से बात करना नामुमकिन था। सूरज अब हर दिन मानसी को कॉलेज छोड़ता था और लेने आता था और ये समय मिलता था जब दोनों साथ बिताते थे। एक दिन इसी तरह दोनों स्कूटी से जा रहे होते हैं कि तभी स्कूटी का एक्सीडेंट हो जाता है। इस एक्सीडेंट से सूरज तो बच जाता है पर मानसी के पैर पर चोट लग जाती है। सूरज जैसे तैसे वो खुद को संभाला और मानसी को अपनी गोद में उठाया। ये दोनों के लिए पहली बार था जब दोनों एक दूसरे के इतने करीब थे। मानसी तो अपना दर्द भूलकर सूरज को ही देखने लगती है, तो वहीं सूरज इन सब पर ध्यान न देकर मानसी को हॉस्पिटल पहुंचाने के बारे में सोचता है। उस दिन सूरज मानसी के मोबाइल से रोहिणी जी को फ़ोन कर मानसी के एक्सीडेंट के बारे में बताता है। रोहिणी जी तो घबरा जाती है। वो वीरेंद्र जी को फ़ोन लगाती है तो उनका भी फ़ोन नहीं लग रहा होता है, पर सूरज मानसी को हॉस्पिटल एडमिट कर देता है।